नमस्कार दोस्तों स्वागत कर रही हूं आप सभी का शिक्षा प्रवामे तो बिटा ये वीडियो होने वाली है राजस्थान वाले बच्चों के लिए जो बच्चे राजस्थान मादमेक शिक्षा बोड यानि की RBSC से 12 क्लास में पढ़ रहे हैं और उनके पास चत्रकला वि इससे पहले बिटा हम लोग दक्षणी कलाशली मुगल कलाशली और राजस्थानी कलाशली को पढ़ चुके हैं वीडियो अप्लोड कर दी गई है आप लोगों को अगर वीडियो देखनी है तो आप डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगी उस लिंक से आप उन टेस्ट पेपर सेंपर पेपर आपके रिजल्ट और एक्जाम की इंपोटन्स अपडेट्स के लिए शुरू करते हैं वीडियो को तो पहाड़ी कलाशली पर अधारित कुछ महत्वून प्रश्ण में से एक प्रश्ण है पहाड़ी लगू चित्रों में प्रकरती का प्रती निधित्व प्रतेक जगा पर पाया गया है आपके अनुसार इसके क्या कारण हो सकने हैं देखो बिटा मैं आपको बहुत अच्छे से एक बात को बता दूँ यहां पे कि जो प्रकरती चित्र है अभी तक हमने राजिस्थानी मुगल और दक्षणी कला को पढ़ा और उसके पहाडी कला में पहाडी लगुचित्रों में किया गया है इतना सुन्दर अंकन आपको और कहीं देखने नहीं मिलेगा पहाडी लगुचित्रों में प्रकरती का प्रतिनिद्व आपको हर जगा पर मिल जाएगा हर चित्र में मिल जाएगा पहाडी शेली पहाडी मूल अगर हम पहाडों पर जाते हैं तो वहां पर हमें नेचर बहुत अधिक मात्रा में देखने मिलती है तो जो चीज देखने मिलती है उसी चीज को यहां पर चित्रकारों ने अपने चित्र में चित्रत किया गुलेर या पूर्व कांग्डचरण के माध्यम से यह भार्दी चित्रकला की सबसे उत्तम और परिश्प्रत शैली के रूप में विक्सित हुई इसका प्रारम बसोली छेत्र है एक पहाडों में वहां से हुआ जिस तरह से अगर राजिस्थानी शैली की बात की जाए तो राजिस्थानी शैली में सबसे पहले जो चित्र मिलते हैं लगुचित्र मिलते हैं वो मेवाड शैली में मिलते हैं इसी तरह से मुगल कला की अगर बात की जाये तो सबसे पहले जो चित्रांकन शुरू हुआ था अकबर की पीरिट से हुआ था उसी तरह से पहाडी कला में सबसे पहले जो चित्र बनने शुरू हुए वो बसोली से हुए पहाडी शेली पर चित्र बनाने वाले चित्रकार कौन थे? तो मुगल चित्रकार और पहाडों में रहने वाले चित्रकार इन लोगों ने मिलकर के पहाडी चित्रकला शेली की लीव डाली उसको जनम दिया और आगे बढ़ाया पहाडी लगू चित्रों में प्रकृति का प्रतिनेद्य थूर प्रती एक जगा पर पाये जाने के कारण निम्नलिके थे पहला भावभी व्यक्ति पहाडी चित्र शेली के चित्रों का सैयोजन भावनात्मकता, सुंदरता, कुमलता, सरस्ता जो है वो मत्र मुग्द कर देती हैं का व्यात्मक लेह ऐ तरह से और रूप गद्सों दर्र चित्रों में अनुपमपर भाव भर देते हैं इस शहली में भावभी अक्ति सरक्रॉस्ट रूप में पाई जाती है तो भावभी अक्ति से मतलब है यहाँ पर मतलब चित्रों को देख करके समझ आजाता है कि नाइका के मन में कौन से भाव है यह जो पुरुशाकरती महा पर दिख रही है वो उदास है या खुश है इसका जो अंकन है वो प्रकरती यानि कि पहाड़ी शेली में बहुत ही जादा अच्छे तरीके से किया गया है दूसरा है रंग योजना तो पहाड़ी चित्रों में चटक रंगों का प्रयोग किया गया है विरोधी रंग विन्यास विसेश आगरे के साथ प्रयोग में लाए गए है विरोधी रंग समझते हैं जैसे कि लाल का विरोधी हरा तो लाल और हरे को कॉम्बिनेशन में ले करके चित्रकार ने चित्र बनाए है जैसे नीले का विरोधी पीला तो नीले के साथ पीले रंग को संतर्ि रंगों ऐसे combination में लेकर के चित्र बनाए गए है तो इस तरह से combination में लेकर के चित्रकार्नodes चित्र बनाया है और चटक रंगों का परियोग पहाड़ी कला में किया गया है इसके अलावा प्रतीक प्रियुक्त करके चित्रों को आध्यात्मिक रहसे में बनाया गया है पीला रंग पवित्रता का रंग माना गया है लाल रंग को प्रेम का रंग माना गया है नीले रंग को कृष्ण वे बादलों की अनंत भावना के साथ यानि कि जो कृष्ण आकरती है उसमें जो पुरुष शाक्रति है उसको उसके शरीर को नीले रंग से दिखाया गया है बादलों की अनंत भावना यानि की आकास को नीला दिखाया गया है बादलों को नीला दिखाया गया है यहां चटक वे विशुद्य यंग रोजना के साथ स्वन और रजत यानि की चांदी वाला रंग को बोले यानि कि यहां पर चित्रों का लंगरण भी किया गया है सूने और चांदी के रंगों से इसके तिरिक्त तीसरा प्रकरती चित्रन पहाडी कला की बात हो और प्रकरती चित्रन की बात ना हो तो यह संभव नहीं है तो चित्र व्रक्ष वेल अताओं से गिरे हुए होते थे वात लचु बक्षियों का चितरण 12 माशा का चितरण प्रमुख है जो प्रकर्थि चितरण वे बारा महिने की प्राकर्थिक विशेषता उन को दिखाता है वर्श भरा जी वार्माहं में नायक नायका की श्रंगारिक विढ़ है एमम मिलन की किरियाओं के चित्र देखने मिलते हैं। इस तरह से हम कह सकते हैं कि पहाडी लगुचित्रों में प्रकृति का प्रतिनिदेत्व प्रतिक जगा पर पाया जाता है। अब बात करते हैं question number second की पहाडी लगुचित्रों की प्रमुख शेलियां कौन-कौन सी हैं उनका विस्तार कौन-कौन से स्थानों पर हुआ उनकी सूची बनाई है। वे एक दूसरे से किस प्रकार भीन थे। हिमाली पहाडी चित्र शेलियों की स्थानों को मान चित्र पर भी आपको दिखाना है। बहुत इंपोर्टन कुशन है बिटा। तो देखते हैं इसका आंसर तो प्रमुख शेलियां निमलिकित हैं। सबसे पहली बशोली शेलित जहां से पहाडी कला का आरंब हुआ था। एक तरह से पहाडी कला का जन्म हुआ था। तो सबसे त्राचीन प्रचलित सेली है बसोली सेली के कलाकार और उनके चित्र धीरे-धीरे अन्य पहाडी राज्य जैसे चमबा और कुल्लू में भी फैल गए थे कलाकारों के प्रियोगों और आशुर रचनाव में व्यस्त होने से ये शैली जो थी वो कांगड़ा शैली में परिवर्तित हो गई सेकंड गुलेर शैली अठारवी शताब्दी की पहली दिमाही में अठारवी शताब्दी कौन सी होगी सत्रा सो एक से लेकर के सत्रा सो तीस या तैंटीस वर्ष तक का समय तो इसके अंदर बसोली शैली में बहुत ज्यादा परिवर्तन हुआ गुलेर कांगरा चरण की शुरुवात बसोली शैली से ही हुई नैंसुक जसरोटा की राजा बलवंत सिंग के दरबारी चितरकार थे नैंसुक ये पूरा नाम है नैंसुक एक चितरकार थे बिटा जिनका पूरा नाम है नैंसुक जसरोटा ये राजा बलवंत सिंग के दरबारी चितरकार थे और ये बहुत ज़्यादा फेमस कलाकार थे बसोली सेली के और यही वाली गुलेर शेली 1780 के दशक ने कांगडा शेली के रूप में जाकरके फेमस हो गई और कांगडा शेली पहाड़ी शेली की सर्वोत क्रस्ट सेली है सबसे सुन्दर चुत्रा अगर हम बात करें पाड़ कला में कहां पे बने हैं तो वो कांगड़ा शली में बने हैं बसोली की शाखाएं भारत के चमबा और कुल्लों में विक्सित होती नहीं तीसरी बात आजाती है वापस से कांगड़ा शली की कांगड़ा शली जो हमारी बसोली थी वो भी आगे कांगड़ा हो गई और जो गुलेर है वो भी आगे कांगणा हो गई इस शेली में जो चितरकला के, जो राजा थे जिनोंने चितरकला को बहुत ही जादा फेमस किया, उद्भाओ किया, विकास किया, सरक्षन किया उन राजा का नाम था संसारचंद संसार चंद ने राजनितिक शक्ति का प्रियोग करते हुए गुलेर और अन्य छेत्रों के कलाकारों के साथ एक बड़े स्टूडियो का समर्थन किया कांगड़ा शली शीग रही तीहीरा सुजानपुर से पूर्व में गड़वाल और पस्ट्रिम में कश्मीर तक पैल गई बताया ना बसूली भी आगे जाकर के कांगड़ा हो गई थी और गुलेर भी आगे जाकर के कांगड़ा हो गई थी और राजसंसार चंद जो थे उनको चित्रकारी से बेहत लगाव था, तो इस कारण से जो जो राज्य वो जीतते गए, जो छेत्र वो जीतते गए, उसको वो कांगडा बनाते चले गए, आप बात कर लेते हैं, शेली और उनका जो इस्थान था, यानि कहां कहां तक थे, तो बसोली शेली जो थी वो चमबा और अपूरता था, नादोन तक कांगडा शेली चली गई, अब इनकी भिनता भी अलग-अलग हैं, तो कांगडा के चित्रों में सौन्दरे का रहसे रंगों की चंद में रोज नहीं, मतलब सबसे सुन्दर रंग, सबसे सुन्दर रेखांकन, सबसे सुन्दर बेश भूशा, थे तो कांगडा कांगडा कहां पड़ती पहाडी छेत्र में यानि पहाडी कला की जो छेत्र था कांगडा कांगडा के अंदे कौन-कौन सी जगा आगे नूरपूर सुजानपूर ये सारी जगा बहुत ही ज्यादा संदर चेत्र बने और किन रंगों का प्रियोग हुआ इंद अब दूसरी बसोली-सली, बसोली-सली के चित्रों में रंगों की प्रतिकात मक्ता, पवित्रता, चटकपन, प्राथ्मिक विरोधी रंगों का प्रियोग, मैंने विरोधी बताई दिया आपको, इनका जो प्रियोग है वो आधित्य था और प्रात्मिक रंगों का प्रयोग, प्रात्मिक रंग कौन से होते हैं, हमारे आप लोगों को पता होना चाहिए, तो प्रात्मिक रंग होते हैं, वो रंग जिनको हम किनी भी रंगों के मिश्रण से तयार नहीं कर सकते, वो हमें प्राकर्तिक रूप से ही निकते हैं, जैसे क लाल रंग, लाल रंग हम किनी भी दो रंगों के मिश्वन से त्यार नहीं कर सकते, इसी तरह से तीला रंग नहीं हम बना सकते, नीला रंग हम लोग नहीं बना सकते, यही तीन रंग जो है वो प्रात्मिक रंग कहलाते हैं, लाल, नीला और तीला, और इनी रंगों का बहुत प्यात्मक और गीतात्मक शली है जैसा हम लोगों ने जाना ही अभी हमने बताया आप लोगों को की कांगड़ा में सबसे सुंदर चित्र बने तो अब हमको मैप पे दिखाना था तो आप क्यूंकि यह पहाडी छेत्र है तो पहाडी छेत्र हमको उपर ही उपर मिलेगा यह जो पहाडी शेली में जो अब हम मैरे कौन-कौन से केंदर थे बसोली तो यहां पर मिलेगा हमको कांग्ड़ा गुलेर यहां पर मिलेंगे यह इसके छेत्र है कुल लूमन कोर्ट नूरपूर मंडी विलासपुर और यह गड़वाल गड़वाल कौन सा चेत्र जिसको हम आज का ह इमाचर प्रदेश बोलते हैं तो तीरा सुजान पुर। ये हमने मैप परें जगा को दिखा दिया। कांग्राशली की प्रमुक विषेष्टाई हम बात कर चुके हैं इस पे कोमलता रंगोंकी चमक महिले के महिला जो चैरे वह बहुत च्यादा शूदर बनाए गएं कांग्राशली में। बशूली शली की जो प्रमुक विशेष्टाएं हैं वो हैं प्रात्मिक रंगों का प्रियोग पीले रंग का प्रियोग जो उसकी प्रस्ट भूमी और छितिज रेखाया उसको बनाना वनश्पतियों का सैली ब्रद वहवार प्रस्तुत करना मोती आभूशनों में बहुत अधिक मात्रा में बसूली शली में बनाए गए हैं और बसूली शली में पंखों को एक पक्षी है भंग के पंखों को छोटे चंकिले हरे कणों के रूप में आभूशन के रूप में चितरित किया गया है ठीक है बसूली शेली की सबसे महतुकून विशेष्टा यही है अपने जीवंत रंगों और लालिक्ते में विपस्चिमी भारत के चित्रों के चोर पंसिका समुके सौंदरे सास्तर को साजा करते हैं चोर पंसिका एक पहला ग्रंथ दान जिस पर लगुचित्र बने थे और यह किस में बने थे पाल शेली में अपभरंश शेली में और फिर इसी तरह के जो विशेष्टा है वह पहाडी कला अपने अंदर लेकर के आती है अपनी बसूली कला के अंदर में अब देख लिए हम लोगों का नेक्स्ट कोशन प्रेशन नमबर तीन एक कवीता या कहानी का चैन करें और उसमें पहाडी लगुचित्र कला की किसी शेली का चित्रन करें तो बिटा ये एक चित्र आपकी स्क्रीन पर देखे कितने ही सुन्दर गायों कांकनिया पर किया गया है चित्र का नाम है राम अपनी संपत्ति त्यागते हैं आयोध्याकांड और सांगरी रामयन से इस चित्र को लिया गया है जो की वर्तमान में लॉस एंजलिन्स काउंटिंग म्यूजियम अफ आर्ट यूसे में सुरक्षित है 1690 से लेकर के 1700 के दशक में इस चित्र को बनाया गया था और ये एक जो महाकावे है संस्कृत महाकावे रामयन बसुली और कुलू की पहाड़ी कलाकारों के प्रसिंदिदा ग्रंथों में से एक थे इस श्रंखला का नाम सांगरी से लिया गया है जो कुलू शाही प्रवार की एक साखा का निवास अस्थान था कुलू कलाकारों की ये क्रतियां बसुली और बिलासपुर की शैलियों से अलग-अलग मात्रा में प्रभावित थी राम अपने वनवास के बारे में सीखते हैं और अपनी पतनी सीता और भाई लक्षमन के साथ अयोध्या छोड़ने की तैयारी करते हैं मन में संतुलन बनाए रखते हुए राम अपनी संपत्ती को त्यांगने के क्रत्य में समलित हो जाते हैं राम के अनुरोद पर उनके भाई ने अपने सामान धेर कर दिया और अपने प्रिय राम के आभूशन बाली के बरतन हजारों गाए और अन्नेक हजानों की किरपा प्राप्त करने के लिए भीड इखटा होने लगती है बाई और अलक सेट में सीता के साथ दो राजकुमार हैं जो एक कालीन पर खड़े हुए हैं प्राप्त करताओं की भीड उनकी और बढ़ रही है चित्रकार स्राफधानी से विबिन प्रकार के वेरागी ब्रामन दर्बारियों आम लोगों और साही घरानों के नोकरों का केर हैं भोली भाली गाएं और बचणों को भी चित्रत किया गया है यह गाएं और बचणे गर्दन को खीचे हुए टक्टकी लगाते हुए खुले मूं से श्री राम की और देख रहे हैं इस स्थिती की कंभीरता को अलग अलग भावों के माध्धम से संवेदन शील रूप में चित्रत किया गया है शांत लेकिन दीरे से मुस्कुराते हुए राम जिग्यासु लक्षमन आसंकित सीता प्राप्त करने के इच्छुक भ्रामन लेकिन बिना किसी खुशी के और अन्य भाव और विश्वास्तता क्रतग्यता के साथ सुन्दर तरीके से चित्रत किये पर विढ़े निच्चे पूछागा था नेक्स्ट क्यूशन की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्यूशन है आपका निमनलिकित कार्य पर संझिप्त समिक्षा तियार कीजिए, जो आप लोगों को नेन स्वप के बारे में बताना है, बसोली सलीक काला कार था, बसोली चितरकरा के बारे में, अस्टवनाइका के और कांगडा शेली के बारे में बहुत इंपोर्डेंट है यह चारों टॉपिक इनके बारे में बात करते हैं तो नैंसुक गुलेर कलाकार पंडित सेउ के पुत्र थे यानि कि जो इनके पिताजी थे वो भी कलाकार थे इन्होंने गुलेर शेली को सशक्त रूप में आगे चतिविदियां जैसे पूजा करना भवन स्तलिका सर्वेक्षन करना ठंड के मोसम में रजाई में लिप्टे एक शिविर में बैठना आधी में सम्मलित होते हुए चत्रत किया गया है नैंसुक की प्रतिभा का मुख्य भाग व्यक्तिगत चित्रांकन था यह पहाडी शेली की प्रमक्विश्ष्था बने उनके पैलेट में सफेद और भूरा रंग का बिस्तार था कोमल पेस्टल रंगों का परिवेश था इसका मतलब उनका जो फेमस कर था नैंसुका जिसका प्रियोग उनोंने चितर बनाने में किया था वो सफेद और भूरे रंग इसके अतिरिक सेकेंड बसोली चतरकला को एक्स्प्लेइन करना था तो बसोली पहाडी कला की जन्म दाइनी छेत्र है कला शेली है यहीं से पहाडी कला का जन्म हुआ है चमबा लखनपुर जसरोटा वे नूरपुर रियासतों से गिरी हुई रावी की गाटी में इस्तित है इस सेली के विकास में कांगडा चमबा कश्मीर तथा इस्थाने शैलियों का योगदान रहा यह शैली अपनी सरल्ता के लिए चटक रंग योजना के लिए ओच पूण वन विन्यास के लिए भाव कूण वियंजना के कारण विशेश महत्वर रखती है प्रात्मिक रंगों का प्रियोग इसके अंदर किया गया पीले रंग का अधिक मातरा में प्रियोग किया गया वनश्पती को सैली बद वहवार के रुप में प्रियोग में लाया गया है और आभूशनों में मोती का प्रतिनिद्व किया गया है सफेद रंग से चित्र को भाव प्रदान किये गये हैं इस शैली के चित्रों में भंग के पंगों का प्रियोग किया गया है इसके अलावा पन्ना धातु का प्रियोग किया गया है रस मंजरी पर अधारे चित्र बहुत अधिक मात्रा में बसोली शैली में बने है भागवत पुरान रागमाला में बने है स्वन और रजत रंगों का प्रियोग बसोली शैली में किया गया है और बसोली शेली से ही बाद में जो कुछ सेलियां बनी वो मनकोट, नूरपुर, कुलो, मंडी, बिलासपुर, चमबा, कुलेर और कांगडा शेली हैं जिसके अंदर बाद में बसोली सेली से ही इनकला को शुरू किया गया एक तरह से सक कहा जा सकता है तीसरी चीज़ जो आपसे पूछी गई थी वो है अस्ट नाइका तो अस्ट नाइकों का चितरन पहाडी चितरों में सबसे अधिक चितरित विशों में से एक विश है जिसमें विभीन स्वभाव और भावनात्म की स्थितियों में महिलाओं का जित्रन शामिल किया गया है जैसे उत्का वै है जो अपने प्रिये के आगमन की उम्मीद कर रही है मतबारतरह की नाइका बनाए गई है पहाड़ी में जिसके अंदर एक है उत्का जो अपने प्रेमी के आने का इंतजार कर रही है, उम्मीद कर रही है, धहरे पूर्वक उसकी प्रतिक्षा कर रही है दूसरी है स्वाधीन पाटिका, वह है जिसका पती उसकी इच्छा के अधिनस्त है वासक सज्जा नाइका है, जो नायक से मिलने के लिए त्यारी की हुए बिस्तरों को फूलों से सजा कर और स्वैम सजकर बैठी हुई है तीसरी नाइका है कलहांतरिता, वहे नाइका है जो अपने प्रिये का विरोद करती है और बाद में बच्चताती है अस्ट नाइकाओं का वर्णन कविताओं और चत्रकारों की कला का प्रमुक विशे रहा है एक है अभी सारिका ये भी अस्ट नाइकाओं में एक नाइका है ये प्रेमातुर नाइका है जो किसी भी जोकिम की परवाना करते हुए अपने प्रेमी से मिलने के लिए निकल पड़ती है लास्ट में जो आपको explain करना है वो है कांगडा कलम कलम को ही शेली बोला जाता है कांगडा शेली, कांगडा कलम, कांगडा कला एक ही बात है तो कांगडा की सचित्रकला दुनिया के लिए भारत के बहतरीन उपहारों में से एक है जिसका नाम कांगडा हिमाचर प्रदेश के नाम पर रखा गया है जो एक पूर्वर रजायसत थी जिसने कला को सरक्षन दिया गुलेर चित्रकला का उदे कांगडा कलम के प्रारंबिक चरणों के रूप में कहा जाता है जो की बाद में जाके गुलेर ही बाद में जाके कांगडा बनी बसोली के छेतर भी बाद में कांगडा में मिल गया है ऐस तो निकल गया लेकिन उसके बाद जो संसार चंद का पीरियड आया उसके अंदर कांग्रा कलाम ने चरम पर मौची इस सहली का जो मुख्य विशय वो प्रेम है ले शोबा और संदर इस चित्रों में दिखाया गया है कांग्राशली के प्रमुख विशय जिस पर चित्र बने है कांग्राशली में मौहे नाई का भेथ भागवत कुरान गीत गोविंद रसिक प्रिया और प्रने कताएं व्यक्ति चित्र श्रंगारिक चित्र प्रकरती बारा मासा भी कांग्राशली में बने हैं कांग्राशली के चित्रों में व्रक्ष बादर जल जंगल पसु पक्षियो का बड़ा मनोहारी चित्रन प्रस्थ हुआ है इसमें लाल पीले नीले रंगों का प्रयोग किया गया है कांगडा शेली के मुख्ये केंद्र नूर पूर वे तीरा सुजानपुर है यह चित्रशेली सुन्दर इसलिये हैं क्यूंकि इसके विशे सीमिन थे इस शेली में मुगल प्रभाव सर्वधिक बड़ा था कांगडा के जो प्रमुख चित्रकार हैं वो है फटू फटू को न फटू बोला जाता है फटू फा आधाता और फिर आधाता मतला पूराता इस तरह से यह पुटू होता है जो है फटू पूर्कू तता खुशाला जो है वो कांगड़ा शली के फेमस चित्रकार है तो बेटा ये बहुत most important questions में लेकर के आई थी आपके लिए पहाडी कला में आशा करती हूं सभी questions और पहाडी कला आपको अच्छे से समझ आ गई होगी वीडियो आपको मेरी अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना है अपने दोस्तों के साथ और वर्टसफ ग्रूप में शेयर करना है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है इसी तरह की और इंफोमेटिव वीड वीडियो उसके लिए